हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, आज हैं हम यहाँ गांव मदनहेड़ी के अंदर और यहाँ पर श्रमिकों की एक बहुत बड़ी समस्या है। इन्होंने काफ़ी दिन से काम किया हुआ है, लेकिन मनरेगा की आज तक इनको पेमेंट नहीं हुई है, जिससे ये खासे परेशान हैं। आज इन्होंने डीसी महोदय के पास हिसार जाने का प्रोग्राम बना रखा था, लेकिन जो ही मेरे को पता लगा तो मैंने इनकी समस्या को डीसी महोदय तक पहुंचाने के लिए यहीं पर प्रयास किया है। और इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरे प्रशासन को ये अवगत करवाना चाहता हूं कि इन मजदूरों की भारी समस्या है, क्योंकि इनसे काम तो लिया जाता है लेकिन समय पर इनकी अदायगी नहीं हो पाने के कारण कहीं इनके दुकानदारों को बिल देने हैं, कहीं दूध का बिल देना है, कहीं किसी ने कोई और खर्चे अपने पूरे करने हैं, तो इनको भारी समस्या बनी हुई है। जो इस आदमी से ये उधारा पैसा उठा लेते हैं उसका दबाव बढ़ जाता है समय पर पैसा न देने के कारण, तो ये भारी समस्या का शिकार इस गांव की महिलाएं हैं खासकर। और यहाँ जितने भी श्रमिक अब मेरे साथ हैं, तो आइए मैं दिखाता हूँ एक बार गांव मदनहेड़ी के ये श्रमिक। अब ये कैमरा इधर घुमा के दिखा दो भाई, सारा की इधर महिलाओं को दिखा दो। तो ये है गांव मदनहेड़ी के श्रमिक और बहुत ही अच्छा ये काम करते हैं, लेकिन समय पर इनकी पेमेंट न होने के कारण ये काफ़ी परेशान हैं। तो ये देखिए, ये आपने इन श्रमिकों के चेहरे भी देख लिए हैं और इनकी समस्याओं का भी आपने पता लग गया है। तो अभी मैं जानकारी के लिए आपको बता दूं, और ये सारी समस्या जो है ये आपको जो काम करवाने वाले हैं, मेठ कौन है यहाँ? हाँ, रिंकू जय भगवान है भाई। क्या समस्या है रवि इसमें आपको?
इसमें जी काम करवा दिया, चौदह तारीख ने काम लग रहा था, सोलह ने लेबर लाई थी, इकतीस को दिसंबर को ख़त्म हो गया था, पाँच जनवरी को मिस्टोल जमा हो गया था।
हम्म, हम्म। अच्छा,
इसके बाद बारह तारीख को पीछे आ गए थे कुछ मजदूरों के, बीस के पच्चीस के, पूरी मजदूरी नहीं मिल पाई।
ठीक, हम्म, मतलब पूरी मजदूरी नहीं मिल पाई। हाँ,
बीस पच्चीस के मिले, डेढ़ सौ आदमी, दो सौ आदमी नहीं मिले।
और जो मजदूर रह गए सौ डेढ़ सौ आदमी, उनके नहीं मिले।
तो इसके पीछे कारण क्या रहा? बजट की कमी रही या अधिकारियों की लापरवाही रही या फिर कोई आपकी कोई मस्टरोल में कमियां रही, कारण क्या था?
ब्लॉक में पूछा था, बोला जो S C B B C का जो बजट है ना वो तो समाप्त नहीं होता, क्यों इतने मनरेगा में इतने मजदूर नहीं हैं, और जो इस सी एस सी के हैं उनका बजट ख़त्म हो गया है, इस कारण ये पैसे नहीं आ रहे हैं।
हम्म, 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 अच्छा, तो ये बजट का मसला इन्होंने बताया है अधिकारियों ने इनके सामने, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई समस्या है, क्योंकि एससी का बजट तो वैसे ही ओपन होता है, अगर कम भी रह जाए तो किसी और डिपार्टमेंट से भी अधिकारी उसको एडजस्ट करवा सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत ही ऐसी महिलाओं को ही होती है ज़्यादातर, तो बाकी तो काम चला लेते हैं इधर उधर से। तो ये बड़ा गंभीर मामला है। तो ये देखिए, मैं इन महिलाओं से भी मुखातिब हूँ। तो आपने कितने दिन काम कराया जी?
ये हमने करे जी पाँच कई दिन करे है जी, चौदह दिन।
हाँ हाँ, मिला कोई पैसा?
ना जी, नहीं आया है।
तो आपने कितने दिन कराया?
चौदह दिन करया जी, आठ दिन पाछे करया।
अच्छा, यानी कुल बाईस दिन। आ, आप बताइए जी, आपको क्या समस्या है? पेमेंट हुई?
पीस पीसे को नहीं मिलते जी काम करवा ले हैं सरकार पीसे तो दिंदे नहीं हम काम मारा क्या गला चलावा।
तो ये बड़ा गंभीर मामला है जी, सबकी यही समस्या है। तो मैं तो आपकी भी यही समस्या है?
हाँ यही समस्या है जी पीसे को नहीं मिलते काम कर हाँ हाँ तीन बार कर लिया।
हाँ, पीछे कोई नहीं मिलते, काम कर लिया आपने? अच्छा, तो इन तीन तीन बार यहाँ इनसे काम लिया गया है, लेकिन अब तक कोई पेमेंट इनकी नहीं हुई है। तो ये देखिए, छोटे छोटे बच्चों समेत ये महिलाएं यहाँ पर आई हुई हैं और अब पूरी मुस्तैदी के साथ ये प्रशासन से गुहार लगा रही हैं कि इनकी समस्या का समाधान किया जाए। तो अभी हाँ तो जी, क्या समस्या आ रही है ये?
हाँ जी, तीन मिस्टोला काम कर लिया जी, एक मिस्टोल की भी कोई पेमेंट नहीं आई है हमारे अनुसार।
ठीक, ठीक,
और आगे का मतलब क्या पता अभी जो अगला चौथा मिस्टोल निकलवाने के लिए तैयार हो रहा है मेट, भाई उसकी भी हम पेमेंट आओगी कि ना आओगी इसकी कोई गारंटी नहीं बता रहे हमारे को।
तो इनका भी यही कहना है। तो आपने भी काम कर रखा है, कितने दिन काम करा?
जी हमने तो डेढ़ दो महीने कराया, चौदह दिन पहले कराया, फिर बाद बाद में आठ दिन का आया, वो भी नहीं मिला है।
अच्छा,
तीन चार बार कर लिया जी काम, पैसा नहीं मिला एक भी पैसा नहीं आया।
हाँ, पैसा नहीं मिला? तो ये तो बड़ा गंभीर मामला है, बड़ा उधार सुधार लेके ये लोग काम कर रहे हैं। हाँ तो जी, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम कृष्ण लाल है जी।
हाँ कृष्ण लाल, आपके साथ भी क्या यही समस्या है? पैसा मिला?
बहुत गंभीर समस्या है जी इस चीज़ के बारे में बार बार हम यही पुकार करा भाई काम करवाओ तो पैसे भी दिया करो।
हम्म,
हम मजदूर आदमी हैं, कहाँ कहाँ क्या करें।
ठीक, तो ये बड़ा गंभीर मामला है। मजदूरों ने अपना ये दुखड़ा बताया हमारे सामने और हम इस वीडियो के माध्यम से प्रशासन तक इनकी आवाज़ पहुँचाने के कायल हैं, क्योंकि ये खुद मेरे गांव के श्रमिक हैं। अगर यहाँ पर ही ऐसे हालात हैं तो मुझे लगता है कि दूसरे गांव में क्या होगा। तो ये समस्या आपकी भी यही है?
हाँ जी, यही समस्या है जी, पैसे नहीं मिल रहे, काम कर लिया तीन बारी।
अच्छा अच्छा।
तो ये बड़ा गंभीर मामला है। कैमरामैन अनूप के साथ हवा सिंह चहल। मैं एक बात और प्रशासन से अपील करूंगा कि जिन महिलाओं ने जितना भी यहाँ खासकर काम किया है और सारे मजदूरों ने, तो उनको जल्दी से जल्दी ये पेमेंट दिलाने का काम करें। वैसे तो इकतीस मार्च तक इनकी पेमेंट हो जानी चाहिए, लेकिन अगर बजट का कोई हवाला दिया गया है तो वो मैं नहीं समझता कि बगैर बजट के ही इतने काम करवा लिए जाएं। तो ये कहीं ना कहीं या तो अधिकारियों की लापरवाही है या फिर सरकार झूठ बोलकर इनसे काम करवा रही है। तो ये जनता जनार्दन है, इनकी अगर आवाज़ नहीं सुनी गई तो फिर ये बागी हो जाते हैं और बागी होने पर ये प्रदर्शन करने पर उतारू होते हैं, उससे इनके काम भी रुकते हैं और खर्चे भी बढ़ जाते हैं। इसलिए सरकार से अपील है कि इन मजदूरों का कोई न कोई समाधान निकाला जाए और उनकी पेमेंट समय पर कराई जाए।
मैं तो एक बात और पूछना चाहता हूँ सरकार से, जब मिस्टोल निकाला जाता है तो बगैर बजट कैसे निकाला जाता है? बजट आता है जब भी मिस्टोल निकलता है, उसमें पैसे कहाँ जाते हैं फिर वो?
तो ये कृष्ण लाल जी हैं और अनुसूचित जाति से संबंध रखते हैं और मजदूरी का काम करते हैं। तो इनकी सरकार से स्पष्ट ये सवाल है कि जब सरकार के पास बजट ही नहीं है तो क्यों फिर इनको काम पर ले जाया जाता है? ये भी खास सवाल है। और इस तरह के अगर सरकार काम करवाती रही और इनको पैसे ना दिए तो फिर इनका कैसे काम चलेगा? तो आइए मैं आपको और कुछ पूरी नज़र घुमाता हूँ कैमरे की। ये देखिए, ये सारे श्रमिक ये बड़े परेशान हैं। ये भारी संख्या में महिलाएं हैं जो आज जिन्होंने प्रोग्राम बनाया था डीसी महोदय से मिलने का, तो इसार आज इन्होंने प्रशासन से जाकर गुहार लगानी थी और जिंदाबाद मुर्दाबाद इन्हें सरकार के खिलाफ लगाना था। लेकिन जो ही मेरे को पता लगा प्रशासन तक इनकी आवाज़ पहुंचाने के लिए अब मैं इनको गांव में ही इनकी सुनवाई के लिए यहाँ उपस्थित हूँ और प्रशासन तक ये आवाज़ पहुँचे, इसलिए मैंने ये प्रयास किया है कि प्रशासन जल्दी से जल्दी इनकी सुध ले।